जय हिंद साथियों, आज science and Tech के इस 3 marker वीडियो लेक्चर में आप कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें सीखने जा रहे हैं, तो ध्यान से देखें इस लेक्चर को। इसमें कई महत्वपूर्ण बातें मैं बताऊंगा आपको। उसके पहले मैं कुछ बातें आपको और बता दूं कि कई लोगों ने इस टेस्ट सीरीज में एडमिशन लिया है ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में, और वो अच्छे से, अ, टेस्ट रेगुलरली टेस्ट नहीं दे रहे हैं, और कुछ लोग तो टेस्ट दे ही नहीं रहे हैं। तो इसमें आपका बहुत नुकसान होने वाला है, क्योंकि एक ऐसा समय है जब आप बहुत अच्छी तैयारी करके और बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट अपने राइटिंग स्किल्स में कर सकते हैं, पर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं, तो इसके ज़िम्मेदार भी आप खुद होंगे। दूसरी बात, जितने लोग टेस्ट दे रहे हैं उसमें बहुत कम लोग 3 marker को अच्छे से लिख रहे हैं। अ, उसका कारण ये है कि, अ, प्रैक्टिस की कमी, और ना ही आप अच्छे से पीडीएफ या वीडियो लेक्चर देख रहे हैं और अपनी गलतियों को सुधार रहे हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो लेक्चर को देखें, पीडीएफ का अच्छे से एनालिसिस करें और अपने 3 marker राइटिंग स्किल को इम्प्रूव करके हर बार बेटर करने की कोशिश करें, अन्यथा आपको इस टेस्ट सीरीज का फ़ायदा नहीं होगा और फिर आप जहाँ हैं वहीं रह जाएंगे। तो चलिए डिस्कस करते हैं। ये जो 2-3 इंपॉर्टेंट बातें मैंने बताई हैं, इनको ध्यान रखें और, अ, इनका पालन करें तो आपके 3 मार्कर्स में सुधार होगा। ठीक है गाइस, चलिए पहला क्वेश्चन जो अपना था वो चरक, 3 marker में एक तर-, चरक जो है इनके बारे में पूछा गया था। तो साथियों, जब भी इस तरह से, अ, फैक्चुअल, अ, कुछ पूछा जाए, जैसे कोई व्यक्ति, वस्तु, स्थान, तो उसके बारे में 3 या 4 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखने होते हैं हमें। जैसे चरक के बारे में सबसे पहले बताएंगे कि यह, अ, प्राचीन भारतीय एक ऋषि थे, महान ऋषि थे और एक महान आयुर्वेदाचार्य थे। इनके द्वारा जो प्रसिद्ध एक, अ, रचना लिखी गई या आयुर्वेद का एक प्रसिद्ध ग्रंथ लिखा गया, इसे चरक संहिता कहते हैं। चरक संहिता की एक विशेषता यह है कि इसमें रोगनाशक और रोग निरोधक दवाइयों का उल्लेख किया गया था। एक और बात इनके बारे में प्रसिद्ध है कि कुषाण राज्य के राजवैद्य थे, या ऐसा भी लिख सकते हैं कि ये, अ, कहीं-कहीं उल्लेख है कि कनिष्क के राजवैद्य थे। ठीक है, कनिष्क के शासनकाल में, पर उसके बजाय कुषाण राज्य के राजवैद्य लिखना ज़्यादा सही रहेगा आपके लिए। इसके अलावा इनका, अ, काल लिख सकते हैं, किस काल के थे, तो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास इनका जन्म हुआ था। ठीक है गाइस, तो ये 4 या 5 पॉइंट में से आप कोई, कोई भी 3 या 4 लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं लाइट फाई। लाइफाई का सबसे पहले पूरा नाम लिखेंगे, लाइट फिडिलिटी लिखेंगे। इसका आविष्कार जो था वो एडिनबर्ग यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हेराल्ड हास ने 2011 में किया था। एडिनबर्ग यूनिवर्सिटी कहाँ है आपको मालूम है, ये स्कॉटलैंड में है। ठीक है, अ, नेक्स्ट पॉइंट जो है वो वाईफाई का लिखेंगे। वाईफाई से इसकी तुलना करते हुए लिखेंगे कि वाईफाई जो है रेडियो फ्रिक्वेंसी पर आधारित है, जबकि लाईफाई प्रकाश पर आधारित सर्विस है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखेंगे वाईफाई के मुकाबले 100 गुना तेज स्पीड से ये डेटा का ट्रांसफ़र करता है। ठीक है, तो लाईफाई के बारे में 4-5 पॉइंट है जिनको आपको ध्यान रखना है, और इन्हीं इसी तरीके से जब तक स्पेसिफिक पॉइंट नहीं लिखेंगे आप अच्छे मार्क्स नहीं मिलने वाले हैं आपको, क्योंकि कंपटीशन लेवल काफ़ी हाई है और उस लेवल में आपको इस तरह के एक्यूरेट पॉइंट लिखने होते हैं, तभी आपके 3 मार्कर्स में अच्छे पो-, नम-, नंबर मिलते हैं और उन्हीं नंबर से आपका ओवरऑल स्कोर इम्प्रूव होता है।
नेक्स्ट देखते हैं DNA fingerprinting. गाइज ये जो DNA fingerprinting है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें सबसे पहले हमें जो लिखना चाहिए वो लिखना चाहिए कि ये एक जैव तकनीक है या biotechnology से संबंधित तकनीक है। इस पद्धति में क्या होता है, इस पद्धति में व्यक्ति के जैविक अंशों जैसे रुधिर, बाल, लार ऐसी चीज़ों की कोशिकाओं का सैंपल लिया जाता है, देन उसका डीएनए की पहचान की जाती है। ठीक है, ये जो टेक्निक है ये 1984 में ब्रिटिश लीसेस्टर विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक सर एलेक जेफ्रेज ने इसका विकास किया था। इसके इस प्रक्रिया से जेनेटिक, इस प्रक्रिया का एक और जो नाम है वो जेनेटिक फिंगरप्रिंटिंग या डीएनए प्रोफाइलिंग भी कहा जाता है। इसका उपयोग जो है आपराधिक मामलों में या कई ऐसे मामले जैसे कि किसी बेटे का फादर से मैचिंग करना है कि एक, एक उसके फादर कौन है, या इस तरह के जेनेटिक जो भी विवाद होते हैं उनको सुलझाने में ये तकनीक बहुत काम आती है। ठीक है, तो जल्दी जल्दी से इसके छोटे छोटे दो तीन पॉइंट आप लिख सकते हैं। ये थोड़ा डिटेल थोड़ा ज़्यादा लिखा है मैंने, तो इसमें लिखेंगे आपराधिक गुत्थियों को सुलझाने में, इसके अदर नाम बता देंगे, किसने खोज की है और कैसे इस टेक्निक को उपयोग में लाया जाता है, ये सभी बातें अपन इसमें बताएंगे। नेक्स्ट देखते हैं जैव संवेदक, या इसे इंग्लिश में बायोसेंसर कहा जाता है। तो बायोसेंसर एक जैव प्रौद्योगिकी तकनीक है, biotechnology से रिलेटेड है। इस तकनीक में सूक्ष्म जीवों जैसे बैक्टीरिया जैसे इनका यूज़ करके मदद से मानव रोग या पर्यावरण प्रदूषण का पता लगाया जाता है, उसका निवारण भी किया जाता है। तो ये टेक्निक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और अभी भी इस पर रिसर्च चल ही रहा है, तो इस संदर्भ में इसको देखेंगे। नेक्स्ट देखेंगे भूतापीय ऊर्जा। सबसे पहले छोटी सी डेफिनेशन लिखेंगे कि वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी में संग्रहित ताप से निकाला जाता है। अभी पृथ्वी के अंदर ताप का स्टोर कैसे होता है ये देखेंगे कि भूतापीय ऊर्जा जो है ग्रह के मूल गठन से, कोई भी ग्रह है उसके जो अंदर इंटरनल पार्ट्स है उसकी एनर्जी से, उसके अंदर जो खनिज है जो मिनरल्स है उसके रेडियोधर्मी क्षय से और सतह पर अवशोषित सौर ऊर्जा से उत्पन्न होता है। ग्रह के अंदर जो इंटरनल पार्ट में जो एनर्जी प्रोडक्शन हो रहा है वो कैसे हो रहा है, ऊर्जा वो इन कारणों से हो रहा है। और उसको जब कहीं ना कहीं हॉट वाटर के रूप में पृथ्वी पर जब वो निकलता है तो उसको गैसियस में कन्वर्ट करके टरबाइन चला के भूतापीय ऊर्जा का निर्माण किया जाता है। ठीक है, भूतापीय ऊर्जा एक स्वच्छ और अक्षय ऊर्जा का रूप है। भारत में भी देखें तो कई ऐसे स्थानों का चयन किया गया है जिसके लिए भूतापीय ऊर्जा बनाई जा सकती है, जहाँ से तो छत्तीसगढ़ में तातापानी, हिमाचल प्रदेश में मणिकर्ण, ठीक है, ये ऐसे स्थान है जहाँ पर भूतापीय ऊर्जा के अच्छे उत्पादन, अच्छा उत्पादन किया जा सकता है।
नेक्स्ट है नैनो रोबोट। नैनो रोबोट एक मशीन है जो किसी कार्य को ठीक से परमाणु स्तर पर कुशलतापूर्वक उपयोग करने के लिए बनाई गई है। किसी चीज़ या कार्य को ठीक से परमाणु स्तर पर कुशलतापूर्वक उपयोग करने के लिए बनाया गया है नैनो रोबोट। इसमें नैनो टेक्निक का भी उपयोग हुआ है, ठीक है। नैनो रोबोट जो है ये है nanotechnology से जुड़ा हुआ है और नैनो मेडिसिन के इस्तेमाल से कैंसर जैसी बीमारियों का उपचार बेहतर ढंग से किया जा सकता है। नैनो रोबोट का ही एक एग्जाम्पल नैनो मेडिसिन है और इसका उपयोग कैंसर जैसी बीमारियों के इलाज में किया जाता है। तो इस तरीके से लिखेंगे। सबसे पहले बताएंगे नैनो रोबोट क्या है, नैनो रोबोट किस टेक्नोलॉजी से संबंधित है और उसका उपयोग कहाँ हो रहा है। तो ये सभी पॉइंट अपन लिखेंगे। जिस तरीके से मैं पॉइंट्स को वन बाय वन एक्सप्लेन कर रहा हूँ और उसके स्पेसिफिक महत्व को बता रहा हूँ, इसी तरह आपको भी 3 मार्कर्स तैयार करने चाहिए और उसी के तहत आपको लिखने की प्रैक्टिस भी करनी चाहिए, तभी ऐसा हो पाएगा। ये एक दिन में नहीं हो पाएगा, कई टेस्ट देंगे आप, उसके बाद धीरे धीरे आपके अंदर ये इम्प्रूवमेंट आने लगेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जीएम फूड। जीएम फूड का मुख्य उद्देश्य फसलों के आनुवंशिक गुणों को बदलकर ऐसे गुण लाना जिससे मानव को या मानव सभ्यता को लाभ हो, फायदा हो, ठीक है। इसमें क्या कर रहे हैं, उसके आनुवंशिक गुणों में परिवर्तन कर रहे हैं। किसमें? ये भी एक biotechnology की ही मेथड है। जीएम फूड अगर देखा जाए तो काफ़ी विवादित है क्योंकि कई देशों में ये प्रतिबंधित भी है। इस तकनीक से फसलों की आनुवंशिक बीमारियां समाप्त की जा सकती है, ठीक है। ऐसी कोई जैसे कोई कोई फसल है उसमें बार बार किसी प्रकार का बैक्टीरिया उत्पन्न हो जाता तो ऐसे बैक्टीरिया का कारण ढूंढकर उसके जेनेटिक में परिवर्तन करके उस बीमारी को हमेशा के लिए समाप्त किया जा सकता है। अभी जेनेटिक फूड जो है वो काफ़ी विवादित भी है और काफ़ी रिसर्च इसमें चल रही है। कुछ लोगों का मानना है कि ये स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, इसलिए कई देशों ने इसने बैन कर रखा है। Brain mapping. Brain mapping test इस तथ्य पर आधारित है कि परिचित घटनाओं या परिस्थितियों आदि का सामना होने पर मस्तिष्क विशेष तरह की तरंगें उत्सर्जित करता है, जिसे वैज्ञानिक पी थ्री हंड्रेड कहते हैं, ठीक है। आपराधिक मामलों में यह टेस्ट क्रिमिनल से सच उगलवाने के लिए किया जाता है। अगर कोई क्रिमिनल किसी घटना से संबंधित है तो जैसे ही वो उन पिक्चर्स को देखेगा उसके माइंड में एक तरह का हलचल या एक्टिविटी होने लगेगी जिससे कुछ तरंगें उत्पन्न होगी, ठीक है। और ये ब्रेन मैपिंग तकनीक उसी जगह यूज़ की जाती है। अन्य कई कार्यों में भी यह उपयोग की जाती है, इसी तरह सेंसिटिविटी का पता लगाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे पर्यावरण छाप क्या होता है। तो सबसे पहले ये बताएंगे कि पृथ्वी के पारिस्थितिक तंत्र पर मानवीय मांग मांग का एक मापक है ये, ठीक है। ये कहीं ना कहीं मापन करता है कि कितना ह्यूमन जो है वो पृथ्वी से रिसोर्सेज का उपयोग करता है, ठीक है।
यह इंसान की मांग की तुलना पृथ्वी की पारिस्थितिकी के पुनरुत्थान या पुनरुत्पादन करने की क्षमता से करता है, एक तरह से तुलना करता है ये। जैसे कि अगर देखा जाए अभी पर्यावरणीय छाप कितना है, तो इकोलॉजिकल फुटप्रिंट भी कहते हैं इसे, पर्यावरणीय छाप कितना है तो 1.4 पृथ्वी ग्रह का अनुमानित है। इट मीन्स इंसान जो है वो डेढ़ गुना अधिक, मतलब जितना उसको एब्जॉर्ब करना चाहिए संसाधन उससे डेढ़ गुना कर रहा है। तो ये एक तरीका से मानव की लालच को बताता है, क्योंकि जितना उनके लिए अवेलेबल है, जितना वो कंज्यूम कर सकते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा कर रहे हैं वो, इस मांग को वो बता रहे हैं। ठीक है, तो इसे कम करके पृथ्वी को संतुलित किया जा सकता है, उसके पर्यावरण और संसाधनों को संतुलित किया जा सकता है। इसलिए यह एक इम्पोर्टेंट टॉपिक भी है और इससे क्वेश्चंस भी आते हैं। सुदूर संवेदन क्या होता है? सबसे पहले लिखें, किसी वस्तु के सीधे संपर्क में आए बिना उसके बारे में आंकड़े का संग्रहण करना। कैसे किया जाता है? सैटेलाइट के माध्यम से। सैटेलाइट कुछ तरंगों उसका उपयोग करती है और उससे डेटा को एकत्रित करती है। ठीक है, भारत में इसकी खोज पी रामा पिशरोटी को भारतीय सुदूर संवेदन का जनक माना जाता है, क्योंकि इन्होंने सबसे अधिक काम किया था इसके बारे में और सबसे पहले इन्होंने शुरुआत की थी। इसका उपयोग खनिज संसाधन, प्राकृतिक आपदा, भौगोलिक मैप आदि कार्यों में किया जाता है। सुदूर संवेदन, रिमोट सेंसिंग। नेक्स्ट है पेटेंट। पेटेंट एक ऐसा कानूनी अधिकार है जो किसी व्यक्ति या संस्था को किसी विशेष उत्पाद, खोज, डिजाइन या प्रक्रिया, सेवा के ऊपर एकाधिकार देता है। उसको क्या करता है? उसको एक राइट्स देता है जिसकी ये दिमाग की उपज होती है या जिसके दिमाग से ये खोज किया गया है, उसको एक विशेष अधिकार देता है। ठीक है, ये एक बौद्धिक संपदा अधिकार है एक प्रकार का, और वर्तमान में डब्ल्यू डब्ल्यू टी ओ ने पेटेंट लागू रहने की अवधि जो है वो 20 वर्ष कर रखी है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं परिमाप। तो ये एक मैथमेटिकल छोटा सा क्वेश्चन है, मैथ्स के पार्ट से है परिमाप। तो इसकी डेफिनेशन जो होती है वो ये है कि किसी आकृति के सभी भुजाओं के माप को परिमाप कहते हैं। ठीक है, जैसे आयत का परिमाप उसकी चारों भुजाओं का योग होगा। ठीक है, जैसे आयत की टू लेंथ और टू विड्थ दोनों को जोड़ेंगे, या त्रिभुज हुआ तो उसकी थ्री साइड एंगल से उन तीनों का जोड़ होगा, वो त्रिभुज का होगा, तो उसे परिमाप कहते हैं। नेक्स्ट है cloning. cloning क्या होता है? कि किसी भी जीव का जैविक प्रतिरूप बनाना ही cloning कहलाता है। नेक्स्ट, cloning एक ऐसी जैविक रचना है जो एकमात्र जनक या तो मदर या फादर से अलैंगिक विधि द्वारा उत्पन्न होता है। ठीक है, इसमें वन एक ही व्यक्ति चाहिए। इसमें cloning के माध्यम से क्लोन बनाने के लिए या तो मदर या फादर से ही अपन क्लोन बना सकते हैं। सबसे पहला जो क्लोन बनाया गया था वो भेड़ का बनाया था, डाली नामक भेड़ का 1996 में, जो छः वर्ष तक जिंदा रही थी, और यह cloning का एक सबसे बेस्ट एग्जाम्पल था। ठीक है, पैरामेडिक्स, अस्पताल में मुख्य चिकित्सक के सहायक चिकित्सक को पैरामेडिक्स कहा जाता है। इसके अंतर्गत नर्स, फार्मासिस्ट, लैब टेक्नीशियन आदि आते हैं। पैरामेडिक्स एक विज्ञान है जो पूर्व अस्पताल के आपातकालीन सेवाओं से संबंधित है। ठीक है, क्योंकि डॉक्टर के जो हेल्पर होते हैं वो भी इसमें एक्शन लेने के मोड में होते हैं, इसलिए उन्हें पैरामेडिक्स कहा जाता है। डॉक्टर की अवेलेबिलिटी नहीं होती और जब ये लोग वहाँ पर एक्शन लेते हैं, नर्स, फार्मासिस्ट, लैब टेक्नीशियन, तो ये पैरामेडिक्स सेवाओं के अंतर्गत आता है। ग्रीन हाउस गैस, ऐसी गैस जो पृथ्वी के औसत तापमान को बढ़ाने का कार्य करती है, ठीक है, उन्हें ग्रीन हाउस गैसेस कहते हैं, जैसे कि carbon dioxide, nitrous oxide, methane, chlorofluorocarbon, जलवाष्प आदि। ठीक है, ये एक प्रकार का ऐसा क्वेश्चन है जिसमें सिर्फ ग्रीन हाउस गैसेस पूछा है, पर अगर इसकी छोटी सी डेफिनेशन लिख दी तो आपका ओवरऑल आंसर परफेक्ट हो जाएगा और इसमें आपको three out of three marks मिलेंगे। ठीक है, तो गाइस आशा करता हूँ ये सभी छोटे थ्री मार्कर्स आंसर्स आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। ये तो एक मॉडल आंसर है, इससे भी बेहतर आंसर आप लिख सकते हैं, पर, पर उसके लिए आपको बहुत अधिक प्रैक्टिस करनी होगी और प्रैक्टिस के बाद ही आप इस तरह से परफेक्ट आंसर लिख सकते हैं। अगर किसी भी प्रकार की क्वेरी है तो आप कॉल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, आपको क्या-क्या परेशानी आ रही है उसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में उसका सॉल्यूशन किया जाएगा। ठीक है guys, thank you for watching.